मेरा नाम आरके सिर्वास्तो राथ देखे टारिक ट्लेक्रीशन दोस्तों जो पुराने एक्जाम में यूपी विसील के एक्जाम में जो आएवे पेपर हैं उसको आएए अगला पेपर देखते हैं उस खड़ी में जो दोस्तों अभी जो छेसो तेज की वेकंसी आई थी उस के ये पेपर है धेख लिए उसका सिज्विजप으면서 कोड़ से और फुष्टिक की सिरीज कोड़् और यह देखिए पर्सष्टि esa क्रवांक । यह देख लिए यह तो आएए गए डिकनेशन ग्राइट्टू प्रसीचु देख लिए लेक्टिकल का यह पेपर हैं तो आएए सुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं पी शुरुवात होती है कंप्यूटर से तो आज़े कंप्यूटर के कुश्चन पहले देख लेते हैं CTR एं सिफ्ट और अल्ट कहलाते हैं आंसर होगा मॉडिफायर की अगला है Communication Device का एक उदाहरन है आंसर होगा इसका दोस्तों मॉडम अगला कोश्चन है कंप्यूटर साफ्ट्वेर में से तुर्टियों को हटाना कहलाता है आंसर होगा डीबगिंग अगला कोश्चन है कौन सी की करसर के बाई और के अच्छरों को डिलीट करता डिलीट करती है ऐसे आप्लिकेशन को निम लिखिट में से क्या हास्त लिखिट या मुदृत आवरान डिजिटल एमेज बना कर मेमोरी वह से अ lustे करता है अगला question है desktop पर किसी application को निम्न लिखे shortcut की से खोला जा सकता है answer होगा इसका इन में से सभी मतलब दोस्तों किसी चीज को कोई icon है उसको खोलना है या कोई application उसको खोलने के लिए इसके लिए shortcut की मतलब जो shortcut की का icon है उसको double click करेंगे तो योग जाएगा राइट क्लिक करके और राइट क्लिक करेंगे तो open option आएगा उससे चुन करके भी खोल सकते हैं और icon को select करके इंटर दबावेंगे तो भी वो खुल जाएगा अगला question है दोस्तों preview mode में आपकी scale उसी page को देख सकते हैं जिस पर उस समय आप कार कर रहे हूँ अगला question है बिंडो शेवन निमनलखित का एक उदाहरण है आंसर होगा दोस्तों एक operating system अगला question है ms word में select किये गए सब्द को subscribe करने के shortcut की कौन सी है आंसर होगा control plus is equal to अगला question है दोस्तों excel में select किये गए cell range से एक चार्ट बनाने के keyboard shortcut की क्या है f11 अगला question है दोस्तों एक gigabyte लगभग है एक गुड़े दस पर घाते छे बाइट अगला question है वेब पर जानकारी देखने के लिए आपके पास आवस्य होना चाहिए एक cable modem browser पहले तो आपका internet ही होना चाहिए तभी web browser भी काम करेगा कोई भी चीज बात में ही काम करेगे पहले तो आपका internet ही होना चाहिए अगला question है दोस्तों एक cd row disk optical disk का एक रूप है इसलिए इसमें एक केवल एक बार लिखा जा सकता है one time writeable होती है अगला question है दोस्तों word processing spreadsheet और photo editing निमने लखित के उदाराण है answer होगा application software अगला question है दोस्तों internet पर internet का बीज बोने internet का बीज बोने वाला पहला network था answer होगा a-r-p-a-n-e-t अगला question है दोस्तों निमने लिखित में से कौन सा एक generation और सोरी निमने लिखित में से कौन सा एक presentation graphics software है अंसर होगा ms powerpoint अगला question है दोस्तों micr निमने लिखित के लिए लिखा जाता है answer होगा magnetic ink character recognition अगला question है दोस्तों omr का पूर्ण रूप है answer होगा optical mark reader अगला question है दोस्तों किसी printer का resolution निमने लिखित में मापा जाता है answer होगा dart print inch dbi अगला question है दोस्तों निमने लिखित में से कौन सा कौन से network में telephone लाइनों का प्रयोग होता है w a n अगला question है एक्सल में पूरी work sheet को निमने लिखित द्वारा select किया जा सकता है answer होगा इसका दोस्तों यह इसमें जो भी option है वो दोस्तों गलत है work sheet को select करने के लिए आपको control plus a ही दवाना पड़ेगा और इसमें कोई control a plus a का कोई option है नहीं तो अगला question है दोस्तों निमने लिखित में से कौन सा image file extension नहीं है answer होगा पी जी डबलू ए वी डबलू ए वी नहीं है जे पीजी भी है जी आई एफ भी है और पी एन जी भी है अगला question है दोस्तों windows में shortcut shift plus delete का प्रयोग ने मिलखित प्रयोग किसलिए किया जाता है अंजर होगा चैनित item को बिना recycle bin में डाले स्थाई रूप से delete करने के लिए अगला question है CAD निमने लिखित के लिए लिखा जाता है अंजर होगा computer edit design अगला question है NEFT और RTGS क्या है अंजर होगा bank से bank में electronic fund transfer अगला question है select किये गए character sorry select किये गए text को पूरता बड़े अच्छर में परिवर्थित करने के लिए आप change case button और click को click करेंगे और फिर answer होगा upper case अगला question है select किये गए text को centerline करने के लिए shortcut की है answer होगा control plus E अगला question है तोस्तों यदि एक सब्द तुरंत पुन्रा वर्तित होता है तो MS word किस प्रकार अनुक्रिया करेगा answer होगा पुन्रा वर्तित word के नीचे एक लाल रंगदार रेखा अगला question है दोस्तों Excel में default से cell के अंदर text 36 रूप से कैसे align होता है अंसर होगा left align अगला है backup क्या है अंसर होगा data बचाने के लिए data मतलब delete नहों उसको बचाने के लिए इसे mode शुरोच से copy करके दूसरी जगा रखना अगला question है दोस्तों विशिष्ट प्रतिबंध के आधार पर software में प्रयोग करने का software को प्रयोग करने का कानूनी अधिकार निम लिखे त्वारा अनुदत तो होता है अंसर होगा software license अगला question है नए slide के लिए keyboard shortcut क्या है अंसर होगा control plus M अगला है किसी login नाम और password की प्रमाड़ी करण को कहा जाता है आंसर होगा login अगला question है दोस्तों email पते का सही सन रूप नेम लिखित में से क्या है आंसर होगा sell at the rate website.info अगला question है MS Word के किसी document के अंत में किये गए कार को अंत में किये गए कारे को अंकिया करने के लिए shortcut की currency है मतलब वापस जाने के लिए control plus Z मतलब जो है उसको मिटा देने के लिए अगला question है excel में निमने लिखित में से क्या बनाए जा सकते हैं आंसर होगा बार चार्ट लाइन क्राफ और पाई चार्ट अगला है विंडोज के बीच विंडोज के बीच सिकरता से अदला बदली करने का तरीका निमने लिखित में से कौन सा है आंसर होगा अल्ट प्लस टैब अगला question है दोस्तों विंडोज आपरेटिंग सिस्टम का मालिक कौन है माइक्रो सॉफ्ट अगला question है निमने लिखित में से कौन सा इन्पुट डिवाइस है आंसर होगा इन में से सभी मतलब माउस भी इन्पुट डिवाइस है कीबोर्ड भी स्कैनर भी अगला है एक्सप्लोरर फाइल एक्सप्लोरर को खोलने के लिए साट कट की कौन सी है आंसर होगा इसका दोस्तों विंडोज की प्लस इ विंडोज की जो बटन होगी प्लस इ दबा देंगे अगला है टेलिफोन लाइन पर डिजिटल डाटा संचारित करके इंटरनेट का एक्सेस निम्लखी द्वारा प्रदान होता है आंसर होगा डिजिटल सिगनल लाइन अगला कोशन है क्लिफ बोर्ड में से टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए प्रियुक्ट साट कट की है आंसर होगा कंट्रोल प्लस वी अगला कोशन है सेलेक्ट किये गए टेक्स्ट को क्या करने के लिए आप यू पर क्लिक करते हैं आंसर होगा अंडर लाइन अगला question है दोस्तों किसी document में insert hyperlink dialogue box को परदर्शित करने के लिए short cut की कौन सी है आंसर होगा control plus k किसी document में insert hyperlink dialogue box को परदर्शित करने के लिए short cut की कौन सी है control plus k अगला question है कोई अंक या अच्छर baseline कोई अंक या अच्छर baseline के उपर और छोटा होता है तो उसे निमलिखित कहा जाता है आंसर होगा subscribe अगला है Excel window में कौन सा छेत्र रासियों और सुत्रों की प्रिविष्टी की अनुमती देता है अंसर होगा formula bar अगला question है mouse trackball और joystick निमलिखित के उधारण है अंसर होगा pointing devices अगला question है e-commerce क्या है अंसर होगा इसका दोस्तों internet की साहता से उत्पाद और service खरीदना और बेचना अगला question है दोस्तों पचासवा यदि आप किसी PC की कार्य छमता को बहतर करना चाहते हैं तो आपको निमलिखित को आपको करना चाहते हैं तो आपको निमलिखित को अपग्रेड करना होगा का answer होगा CPU तो दोस्तों यह पचास question computer क्यों हो गए अब आगे देखते हैं यह दोस्तों अब इलुच का question है आए इसको भी देख लेते हैं निमलिखित कद्यांस को साधानी से पढ़ें और नीचे दिये गए प्रस्नों का उत्तर दें होगा मनुसे जब नहीं नहीं सच्चाईयों को देखता है तब वह अपना नय तिक करतब समझता है कि उनके अनुसार ब्यवहार करें परंतु ऐसे मौकों पर धर्म अपने रास् में रुकावड बनकर खड़ा हो जाता है जब गैलीलियो ने इस बात का पता लगाया कि सूर प्रत्वी के गिर्द नहीं गूमता प्रत्वी सूर के गिर्द गूमती है तो उसने अपना नैतिक करतब समझा और सच्चाई को जाहिर करें अपनी उसने जब इस सत्त को प्रग दिया कि वा विचार गलत की उसका विचार गलत था संसार का इतिहास इस बात का साच्ची है कि धर्म सत्त को दवाता है रूड इवाद और बुद्धिवाद का बिरोध करता है इतिश्टी में से धर्म और बिग्ञान की लड़ाई एक तरह से धर्म और नीट की लड़ाई ह तो आईए दोस्तों question इसका देखते हैं धर्म और बिज्ञान की लड़ाई धर्म और नीत की लड़ाई है इस कथन का आसे क्या है आंसर होगा रूडिवाद और बुद्धिवाद को नकारा अगला question है दोस्तों उक्त गध्यान्ज का आसे है आंसर होगा धर्म द्वारा और नेतिक्ता का परदाफाश अगला है इस गध्यान्ज का उप्यूक्त सीरिशक हो सकता है आंसर होगा धर्म और नेतिक्ता का बिज्ञान नेतिक्ता पर बिज्ञान का परभाव अगला कोशन है जाहिर से अभी प्राय है आंसर होगा उजागर अभलिक प्रगट अगला कोशन है देखते हैं दोस्तों निर्फित वाक्यों के प्रथम और अंतिम भागों को करम सा एक से छे की संख्या दी गई है इनके बीच आने वाले अंसों को चार भागों में बाट कर यारा लावा की संख्या दी गई है चारो भाग उचित करम में सही हैं उचित करम में नहीं है इन अंसों को उचित करमा अनुसार बेवस्थित करना है वाक्यों को ध्यान से पढ़ कर दिये गए विकलपों में से इनका उचित करम चुनिये कोशन है दोस्तों सिच्छा के छेत्र में आचारवान इसका आंसर होगा दोस्तों चार इसके बाद रा दिखते हैं सिच्छा किछेतर में आचारवान वा महान सिच्छार्थियों को ही अस्थान देना चाहिए जो अपने विद्धिगत प्रभाव से विद्धियार्थियों को सुपत पर ला सकें और उन्हें जीने की सही राह दिखा सकें तो दोस्तों यह रहा चुथा अंसर अगला कोशन आज़े दोस्तों देखते हैं आज से लगभग एक सताबदी वर्स आंसर होगा इसका दोस्तों दो आज से लगभग एक सताबदी वर्स एडिसन नामत पर अमेरिकन प्रसिद्ध अमेरिकन विद्वान ने समतल दीवार पर प्रकास की किरणों से कुछ छाया चित्र प्रस्तुत करके चल चित्र को जन्म दिया अगला कोश्चन है ब्यायाम से रोगों की उत्पत्ति नहीं हो पाती क्योंकि ब्यायाम करने से रक्त में रहने वाले किटाड़ू सबल हो जाते हैं और वे रोग पैदा करने वाले किटाड़ूं को नश्ट कर देते हैं तो आंसर होगा इसका दोस्तों चार यार या ला रा अगला कोश्चन है दोस्तों आजे देखते हैं निम्लिलखित वाक्यों में उप्यूक्त सब्दों द्वारा रिक्त अस्थान की पूर्ति के लिए चार चार बिकल्प दिये गए हैं इनमें सही इनमें से सही विकर चुनिये अठावनों कोशन है दोस्तों विश्वास है कि इस पत्र को पाकर आप उचित कारवाही करेंगे अगला है दोस्तों मैं मंत्री की से आपको धन्यवाद देता हूं मंत्री की हैसियत से आपको धन्यवाद देता हूं अगला कोश्चन है दोस्तों निमनिलिखित प्रस्नों में दिये गए प्रतेक वाक्व में बोल्ड सब्दों के बिलोम से रिक्त अस्थान की पूर्थी के लिए चार-चार विकल्प दिये गए हैं थोड़ा सा भी प्रमाद आपकी सफलता को असफलता में बदल सकता है अगला है यमुना का प्रवाह अविकल है किन्तु वा कहीं गहरी और कहीं उथली है अगला है निम्न लिखित वाक्यांस के लिए एक सब्द का चैन कीजिए बीर पुत्र को जनम देने वाली इस्तरी वीर प्रशु जो बीर को जनम देती है उसको एक सब्द में लिखेंगे बीर प्रशु अगला है अद्रस सब्द का अर्थ है जो दिखाई ना दे अगला वाक्त दिया गया है वाक्त के जिस भाग में गलती हो उसे उसके अनुसार एक दो तीन को चुनिए यदि कोई गलती ना हो तो उत्तर चार चुनिए अगला कोशन है दोस्तों अपने जीवन दर्सन के प्रकटी करण करने के लिए साहितिकार स्रजनातमक कृति की रशना करता है इसमें भी दोस्तों कोई गलती नहीं है अगला कोशन है आईए देखते हैं किसी कोड में आर ए टी ए आई एल को यदि एस एफ यू बी जे एम लिखा जाता है तब उसी कोड में ए एक्स पी ए सी टी कैसे लिखा जाएगा तो इसमें दोस्तों आप कोडिंग डिकोडिंग से इनके अच्छे रों को आप देख लेंगे जिसे आर का ठारा ए का पांच टी का बीस एक आई का नो तो इसको दोस्तों आप इनके ओपर घटा करके आप सेम इसको आप साल्फ करके बहुत ही आसानी से जिससे एका पांच ह है ऐसे ही दोस्तों आप नीचे लिख करके तो आप मैच कराएंगे तो यह आएगा दोस्तों तीन एफ वाई क्यू एफ डी यू अगला कोश्चन है दोस्तों ये एक मैं चप्टर बना दूँगा एक बना दूँगा अगला मतलब एक वीडियो में बना दूँगा तो ये कोडिंग डिकोडिंग बहुत ही आसान तरीके से आपको समझा दूँगा वैसे देख लीजिए ये आर R का 18 है और E का 5 है तो इसको कर लेंगे आप इसके बीच में घटा लेंगे जितना आएगा वुशित तरह है इसको हम मैच करा लेंगे अगला एक व्योंगा दोस्तों यादि A B का अर्थ 25 B C का अर्थ 57 BD का अर्थ 58 है तब C A D B का अर्थ है तो दोस्तों जैसे देखिए क्या है दोस्तों, C C का अर्थ है 7 तो यह 7 A का अर्थ है 2 तो 2 और D का अर्थ है 8 तो 8 और B का अर्थ है 5 तो 5 तो आंसर यह होगा सही अगला कोशीन है दोस्तों इन प्रस्णों में एक स्रिंखला दी गई है जिसमें एक टर्म लुप्त है दिये गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए जो उसी पैटर्न का हो और दी गई स्रिंखला में परस्न चिन के अस्थान पर आए तो S, C, D, T, E, F तो यह कोडिंग है दोस्तों तो इसका आप सेम उसी तरह कोडिंग डिकोडिंग से आप लगा सकते हो तो जैसे S का 19, C का 3, D का 4 है तो यह 19, 3, 4 लिक करके उनको एक दूसरे घटा दीजिए जो आएगा वैसे T, E, F का घटा दीजिए तो आंसर इसका आजाएगा दोस्तों V, I J, अगला कोश्चन है दोस्तों 11, 13, 17, 19, 23, 25 तो आंसर होगा इसका दोस्तों अगला कुझो होगा 29 आप इसे घटा लिजिए 11, 13, 11, 12, 17 में से तो देखिए 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, फिर 4 आजाएगा तो 29 आजाएगा इसका आंसर अगला कोश्चन है दोस्तों इन प्रस्थनों में चार सब्द दिये गए हैं जिन में से तीन किसी प्रकार आपस में मिलते हैं जबकि चौथा उनमें से भिन है उसे चुनिये और बाकी तीन से भिन है जो बाकी तीन से भिन है तो टायर, स्टीरिंग वील, इंजन और कार तो ये सब पार्ट है और कार पूरा कार है इसलिए का भार अलग होगा अगला है संग्या सर्व सर्ग में बिराम चिन और कि रिया विशेषर्ण में अगला है दोस्तों कि रमाकान उत्तर की और चलता है कुछ देर बाद वा अपनी दाई और मुरता है झोड़ा आ अगे जाकर अपने हाइं योर जाता है अंत में एक किलो मीटर चलने के बाद वा फिर से अपने बाई और मुड़ता है इस समय किस दिशा की और चल रहा है तो आंसर होगा इसका दूस्तों पश्चिम अगला कोश्चन है दोस्तों नीचे दी गई अंग श्रिंखला में कितने ऐसे पांच हैं जिनके पहले साथ और उसके तुरंद बाद छे है तो इसका अंसर होगा दोस्तों एक पार ये देखें पांच से चश्च तुरंद पहले साथ है तुरंद बाद छे है दोस्तों तो आंसर होगा इसका पहला एक अगला कोश्चन है दोस्तों यद पी का तात पर विभाजन है टी का ताथ पर जोड, M का ताथ पर घटाना और D का ताथ पर गुड़ा है, तब दिये गए बेंजन का मान क्या होगा, तो इसको सेम दोस्तों, इनके जिगा पर आप वई वेचेन लगा करके, आप इसको साल्प करेंगे, तो इसका अंसर आएगा, इन में से कोई नहीं, इसमें से क कोई मेश नहीं कर रहा है, अगला कोश्चन है दोस्तों, यदि पिता की आयू, उसके पुत्र की आयू के तीगनी, तीन गुना है, पांच वर्स पहले, उसकी आयू, उसके पुत्र की आयू, उसकी चार गुना थी, पुत्र की आयू क्या होगी, इसका अंसर होगा दोस्तों पंदरा अब पंदरा से इसको साल उलटा भी आफ साल करोगे तो भी आ जाएगा दोस्तों तो अग्ला कोश्यन है दोस्तों चार अंकों चार अंकों का आउसत तेरा है तीन अंक छे सोला और आठ हैं चौथा अंक कौन सा है आंसर होगा इसका दोस्तों बाईस अगला कोश्चन है दोस्तों एक छात्र का रैंग दाहिनी ओर से तेरवा है बाई ओर से आठवा है वहां कुल कितने छात्र हैं आंसर होगा बीस अगला कोशन है दोस्तों दो अंकों की एक संख्या इसके अंकों के योग की तीन गुना है यदि इसमें 45 जोड दिया जाए तो इस संख्या के अंक उल्टे हो जाते हैं वह संख्या क्या होगी 27 अगला कोशन है दोस्तों इसको अफसाल भी कर लोगे तीन गुना है तो नो तरीख सताइस नो आ जाएगा और पैतालिस सताइस में पैतालिस जोड़ेंगे तो बहत्तर आ जाएगा अगला कोशन है दोस्तों 1980 में भारत का गरतंतर दिवस सनिवार को था X का जनम तीन मार्श 1980 को हुआ यदि Y और X से चार दिन बड़ा है तब Y का जनम किस दिन हुआ था इसका अंसर होगा दोस्तों सुक्रवार अगला कोशन है दोस्तों दिये गए पिकल्पों में से ऐसी संख्या चुनी है जो पहली दो संख्याओं के बीच संबंद के समान ही संबंद बेक्त करती है आंसर होगा 54 अगला कोशन है दोस्तों यह देखिए चार 36 और 6 तो 4 का 36 से अगर हम करेंगे तो 34 नवा 36 नो बार जा रहा है तो 6 नवा 54 नो यह बार में हो जाएगा अगला है नीचे दिये गए आरेख का ध्यान पूरवा कध्यान करें और उस छेत्र उन छेत्रों की पहचाने जो उन युआओं को निरूपित करता है जो नौकरी करते हैं पर तो सिच्छित नहीं है आंसर होगा इसका दोस्तों देखे नौकरी तो करते हैं मतलब नियोजित और पर सिच्छित नहीं है ये सिच्छित का है तो Answer होगा इसका दोस्तों 4 यह 4 जो है वो युआ हैं बट सिच्छित नहीं है और नौकरी करते हैं तो Answer हो इसका 4 अगला कोशन है दोस्तों नीचे दी गए स्रिंखला को पूरा करनेिस के लिए एक पुरुस किसी महिला से कहता है कि इसकी माता तुम्हारे पिता की एकलोती पुत्री है महिला का उस वेक्ति से क्या संबन्द है आंसर होगा जो दोस्तों पुत्री अगला क्वेशन है C से B की गति तीन गुनी है C दौारा चंगोन मिनट में तै की गई यातरा भी कितने समय में पूरी करेगा आंसर होगा आठारा मिनट अगला क्वेशन है दोस्तों किसी विशेश कोड में 975 का अर्थ थ्रो अवे गार्बेज 528 का अर्थ गिव अवे इस्मोकिंग और 213 का अर्थ है इस्मोकिंग इस हार्मफुल इस कोड में किस अंक का अर्थ गिव है तो गिव दोस्तों ये है तो दो गिव जो दोस्तों है जी आई वी इ गिव ये देखिए दोस्तों 528 ये देख लिए 528 में 5 का अर्थ है गिव तो ये गिव हो गया पांचवा नम्बर आंसर हो गया अगला कोश्चन है अरुनिमासिन हाथ निमनलिखित में से किस छेतर से संबंदित हैं परवता रोहन ये पुटबाल की भी खिलाडी है लेकिन ये परवता रोही भी है इन्होंने परवत पे चड़ी थी अगला कोश्चन है 2015 में वीरा मड़ी सामाजिक न्याय पुरुषकार के लिए किसे चुना गया था अंसर होगा दोस्तों नितिस कुमार निमनलिकित में से किस जोड़े ने 2016 अश्ट्रेलियाई ओपन मैला डबल किताब जीता है अंसर होगा सानिया मिर्जा और मार्टिना अगला है बौध अध्यन केंद्रिय संस्थान CIBS किस सहर में इस्थित है अंसर होगा ले अगला है देश में देश की कौन सी पहली ट्रेन है जिसके सभी आरच्छित कूचों में ब्रेल अनता स्थापित ब्रेल एमडे एमडे डिड है अंसर होगा मैसूर वारानसी एक्स्प अगला है भारत का उचितम सांतिकाल वीरता चक्र है आंसर होगा अगला कोश्चन है दोस्तों भारत में राश्ट्रिय बालिका दिवसकब मनाया जाता है 24 जनवरी अगला कोश्चन है 2015 के लिए तीसरे राश्ट्रिय यस्चोपड़ा मेमोरियल पुरुषकार से किसे सम्मान किया गया आंसर होगा रेखा अगला कोश्चन है दोस्तों मनुष्यों मनुष्यों में जिका वाइरस की संरचना के लिए निमलिखित में से कौन उत्तरदाई है आंसर होगा मच्छत अगला कोश्चन है निमलिखित में से भारत का कौन सा पहला रेलवे स्टेशन है जहां हा उहां लेखा परिच्छा की निप्ति कौन करता है राश्ट्रपती अगला कोश्चन है पुष्टक क्रियेटिंग लीडर्शिप की लेखी का है आंसर होगा किरणबेदी अगला है निमलिकित में से किस पैनल का गठन सात्य बेतन आयोग की सिपारिसों का अध्यन करने के लिए किया गया है आंसर होगा पी के सिनहा पैनल अगला है निमलिकित में से किस देश और उसकी राजधानी का गठन सही नहीं है आंसर होगा दोस्तों इटली मिलान यह सही नहीं है अगला है निमलिकित में से कौन सा पहला राज्य है जिसे सो परसेंट प्रात्मिक सिच्छा प्र hollow question का जो वीडियों है दोस्तों मैं तुरन इसके बाद ही post करता हूं दोस्तों टीज दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें-शेयर करें इस चैनल को सभ्सक्राइब करें दोस्तों आप के प्यार का मुजह बहुत ज़रूओ थे दोस्तों और आपके लिए मैं maximum स用 Mission मैं वीडियो बनाने के पूरी कोशिश करता हूं जिससे आपको टी जी टू एक्जाम आपका या एलपी का एक्जाम आपका क्लियर हो सके टेकनिकल के भी कोश्चन मैं दे रहा हूं दोस्तों ये कुछ पेपर सेट थे तो मैंने सोचा हूं उनको बना देता हूं आपका दोस्तों